नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल की किचन रेसिपी भी सीमा में। तो आज मैं बना रही हूँ आलू के पराठे। तो इस तरह से अगर आप आलू के पराठे बनाएँगे, जिस तरह से मैं बनाने जा रही हूँ तो सच बताऊँ तो पेट तो भर जाएगा, लेकिन मन नहीं भरेगा। और वैसे भी आलू के पराठे तो सभी के फेवरेट होते हैं, हमारी भी, बच्चों के घर में सभी को, हस्बैंड को, सभी को पसंद होते हैं आलू के पराठे। तो चलिए इसकी प्रिपरेशन करते हैं। तो ये मैंने बॉयल कर लिया आलू को, पाँच छः आलू लिया है हमने, बॉयल कर लिया है। तो इसे पहले हम पील करेंगे। पील कर लिया है हमने। अब आलू को हम मैश करेंगे। आप चाहें तो मैशर से कर सकते हैं, मैं हाथ से ही कंफर्टेबल होता है तो मैं हाथ से कर लेती हूँ। आलू को थोड़ा ठंडा करना पड़ता है, उसके बाद थोड़ा बहुत गर्म रहेगा तो चलेगा, बस हाथों से अच्छी तरह से मैश हो जाता है। मैश हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में हम सरसों का तेल डालेंगे। डेढ़ चम्मच मैंने डाला है तेल। तेल गरम हो जाएगा। इसके बाद हम डालेंगे इसमें जीरा। हाफ चम्मच मैंने जीरा डाला है। एक पिंच मैंने हींग डाल दिया है। जीरा चटक जाएगा। इसके बाद हम डालेंगे इसमें बारीक कटा हुआ एक प्याज। प्याज को हम गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे। आलू के पराठा बनाना बिल्कुल ही इजी है। और इस तरह से बनाएँगे मसाला डाल के ना तो और भी स्वादिष्ट बनता है। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करेंगे।
प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे इसमें? मैंने मसाले को कूट लिया था, मैंने वीडियो बना नहीं पाई थी इसका, भूल गई थी मैंने वीडियो बनाना। तो मैंने एक चम्मच मैंने लिया है खड़ा धनिया, सौंफ लिया है एक चौथाई चम्मच और अदरक, एक इंच अदरक, तीन हरी मिर्च लिया है। इन तीनों को मैंने साथ में कूट दिया था। और इसके बाद फिर मैंने कूटा, वीडियो बना नहीं पाई इसकी, सो सॉरी। तो मैं इसमें डाल दिया है मसाला प्याज में। इसे भी हम एक से डेढ़ मिनट तक भुनेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे amchurn powder एक चम्मच और इसके बाद हम डालेंगे इसमें chilli flakes. इसे kasuri methi डालेंगे हम। भुन चुका है। अब हम इसमें आलू डालेंगे मैश किया हुआ। इससे भी हम दो से तीन मिनट तक आलू को भूनेंगे। इसके बाद हम डालेंगे इसमें नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब हम इसमें डालेंगे बारीक काट के हरा धनिया। तो हम साथ के साथ काट लेंगे इसमें, धनिया डाल देंगे। और इसके बाद हम इसे मिक्स कर लेंगे। और इस तरह से हमारा स्टफिंग तैयार हो चुका है आलू के पराठे का। इसके बाद हम इसे ठंडा करेंगे। दस मिनट तो लग जाएगा ठंडा होने में। तो ये दस मिनट हो चुके हैं, ये ठंडा हो चुका है। तो अब हम इस तरह से लोई बनाएँगे आटे की। इसके बाद इसमें आलू फिल करेंगे, जो मैंने स्टफिंग तैयार किया है। आप इस पराठे को दही के साथ, चटनी के साथ, सब्ज़ी के साथ भी आप ले सकते हैं। काफ़ी टेस्टफुल लगता है खाने में। इस तरह से मैंने फिल करके आलू को बेल लिया है।
तवा भी हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इस पर पराठे को डाल देंगे और सेक लेंगे। मीडियम लो फ्लेम पे हम सेकेंगे पराठे को। पराठे को उलटते पलटते रहेंगे, दोनों साइड से सेकेंगे। इसके बाद आप घी में, तेल में किसी भी चीज़ में आप सेक सकते हैं पराठे को। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी, आप कमेंट्स करके ज़रूर बताएँगे। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे आप। और देखा आपने कितना आसान है बनाना इसे। तो एक पराठे सेक चुके हैं, सेकंड भी हमारा हो चुका है, होने वाला है। तो चलते हैं, अब हम सर्व करते हैं पराठे को। तब तक आप इंजॉय कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.